नमस्कार, स्वागत है आपका A1 News की इस खास पेशकश में और आपके साथ मैं हूँ दीपक व्यास। Rajasthan में विधानसभा चुनाव से पहले राजनीतिक दल इन दिनों संवाद में जुटे हैं। कांग्रेस जहाँ विधायकों से वन टू वन संवाद कर रही है, तो वहीं बुधवार को पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को भी सम्मेलन में चुनाव में जीत हासिल करने के लिए टिप्स दिए गए। उधर कांग्रेस को हराकर चुनाव में जीत हासिल करने की मंशा के साथ तैयारियों में बीजेपी भी जुटी है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अलग-अलग इलाकों में जाकर जनाक्रोश रैली और घेराव के बहाने सरकार को तो घेर ही रहे हैं, साथ में इस कार्यक्रम के जरिए अपने नेताओं, कार्यकर्ताओं और जनता से संवाद स्थापित करने की भी कोशिश में लगे हैं। चुनावी मैदान में पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे भी कूद चुकी हैं और वो भी इन दिनों बीकानेर संभाग के दौरे पर हैं। ऐसे में आज चर्चा का मुद्दा यही है कि क्या सत्ता की चाबी संवाद है। मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ में दो खास मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, मदन प्रजापति जी जो कि बीजेपी के नेता हैं और साथ में भरत मेघवाल जी जो कि कांग्रेस के नेता हैं। आप दोनों को बहुत बहुत स्वागत है मदन जी और भरत जी। मैं चर्चा की शुरुआत भरत जी आपसे करना चाहूंगा। कांग्रेस वापस सत्ता में आने के लिए, सरकार रिपीट करने के लिए पुरानी जो धारणा है, परिपाटी है, एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस की, उसे तोड़ने के लिए अब संवाद कर रही है। विधायकों से वन टू वन संवाद हो रहे हैं। आज तीसरा दिन है संवाद का। कल कार्यकर्ताओं के साथ में आप लोगों ने सम्मेलन में बातचीत की है, लेकिन जिस तरीके से जो बातें निकलकर सामने आ रही है वन टू वन संवाद में रामनारायण मीणा जैसे नेता मंत्रियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं, आपको लगता है कि ये जो सरकार रिपीट का आप ख्वाब देख रहे हैं वो पूरा हो पाएगा?
दीपक जी देखिए, पिछले तीन चार दिन से सभी संभागों का माननीय मुख्यमंत्री जी, प्रभारी रंधावा जी और प्रदेश अध्यक्ष Dotasra ji one to one विधायक है, उनसे संवाद करके ये जानना चाह रहे हैं, जो तेरह उसमें प्रश्न थे कि जो उनकी विधानसभा, उन विधानसभा में कौन सी ऐसी योजना है जो धरातल पर सही रूप से क्रियान्वित हो पाई है, कौन सी ऐसी चीज है जिनको करके वहां पे वापस से सरकार रिपीट कराई जा सकती है, वहां पे किस तरह की एंटी इनकम्बेंसी है, वहां जातिगत समीकरण क्या है और वहां पर कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनको लाकर वहां जनता के हितों को हम साधने का काम कर सकते हैं। और देखिए, आपने कहा कि संवाद के जरिए सत्ता की चाबी हासिल करने का काम किया जा रहा है। संवाद एक ऐसी चीज है जिससे हर एक समस्या का समाधान किया जा सकता है। संवाद एक ऐसी चीज है जिससे हम जो सामने क्या जो नजरिया है उस नजरिए को भी देख सकते हैं। और चुनाव से पहले विधायकों से वन टू वन करना, मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी का ये सबसे मजबूत एक कार्य रहेगा। और अभी कल ही हमारा जो एक दिवसीय कार्यक्रम हुआ, उस एक दिवसीय सम्मेलन में भी हमें जो चौबीस अप्रैल से पूरे Rajasthan के अंदर राहत महंगाई कैंप को ल-, लागू किए जाने वाला है, जो कैंप आयोजित होने वाला है, उसमें सभी मंडल अध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष, ब्यूरोक्रेट्स और जितने भी कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी हैं, उन सबको ये चीज कही गई है कि जनता के बीच में जाकर जो महंगाई से त्रस्त आज Rajasthan की जनता है, केंद्र सरकार की नीतियों के वजह से उन्हें किस तरीके से राहत दिलाने का काम केंद्र सरकार Rajasthan सरकार करने वाली है। केंद्र सरकार की गलत नीतियों के बारे में हम जाकर वहां बताने वाले हैं, जिस तरीके से महंगाई बढ़ गई है, जिस तरीके से लोगों की जेब पर डाका डालने का काम किया जा रहा है, और इन्हीं सब चीजों को देखते हुए आने आगामी छह महीने में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, इसमें निश्चित तौर पर कांग्रेस को बढ़त हासिल होगी। और इस बार मैं पुनः वही बार बार बात कहता हूं कि इस बार राज नहीं रिवाज बदलेगा, क्योंकि कांग्रेस की सरकार ने, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने जितनी जन कल्याणकारी योजनाएं Rajasthan प्रदेश के अंदर दी है, पूरे देश के अंदर ऐसा कोई राज्य नहीं होगा जहां पर इस तरह की योजनाओं की चर्चा नहीं हो रही होगी, चाहे वो ओपीएस स्कीम हो।
भरत जी, मान लिया भरत जी आप परिपाटी तोड़ना चाहते हैं, रिवाज बदलना चाहते हैं, लेकिन जब विधायक इस वन टू वन संवाद में अपने ही मंत्रियों पर सवाल खड़े कर रहे हैं तो आपको नहीं लगता कि विपक्ष को मौका मिलेगा?
देखिए, कांग्रेस पार्टी एक परिवार है और परिवार में अगर आप किसी बात को खुलकर अगर अपने लोगों के बीच में रखते हैं तो मुझे लगता है कि वो सबसे अच्छी बात होती है, ना कि मन में किसी कुंठा को दबाए रखना और वक्त आने पर उस कुंठा का परिणाम ऐसा आना।
भरत जी, भरत जी, परिवार के बीच में बात करना और सड़क पर आकर बात करने में बहुत फर्क होता है।
नहीं, देखिए, सड़क के ऊपर इस तरह से कभी कांग्रेस पार्टी के बीच में मतभेद या मनभेद नहीं हुए हैं। अगर कभी भी किसी नेता ने या किसी विधायक ने किसी बात को लेकर सरकार को कहा होगा तो वो जनता के हितों को लेकर कहा होगा। और आपने हमेशा जब भी बयान देखे हैं तो लोगों ने के हितों को ध्यान में रखते हुए ही कांग्रेस पार्टी के विधायकों ने बात कही है, कभी भी भारतीय जनता पार्टी के लोगों के जैसे नहीं की है, चाहे वो माननीय कोई भी हमारे मंत्रीगण रहे हो या विधायकगण रहे हो, क्योंकि कांग्रेस पार्टी जनता के हितों को साधने के लिए सर्वोपरि रहती है। जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी ने सदैव कहा है कि अंतिम छोर पर बैठा व्यक्ति भी लाभान्वित होना चाहिए, उसी की तर्ज पर आज Rajasthan प्रदेश में अनेकों योजनाएं धरातल पर उतरकर लोगों को लाभान्वित कर रही है।
मदन जी, आप भी संवाद में जुटे हैं जन आक्रोश के बहाने, क्या लगता है इस रिवाज को तोड़ पाएंगे आप लोग?
देखिए दीपक जी, हम तो संवाद करते रहते हैं और समय समय पे कार्य समिति की बैठकें होती रहती है, मंडल की होती है, आपके जिले की होती है, बूथ की होती है। तो हमारा संवाद ऐसा नहीं है कि केवल चुनाव आएगा जब ही होगा। इनकी सीडब्ल्यूसी की बैठक कब हुई थी कोई पता नहीं है। दूसरी चीज, मेरे भाई ने कहा है कि बहुत अच्छी बात बोली कि हम तो जो बोलते हैं वो जनता के हित में बोलते हैं। तो कल परसों राजेंद्र गुढ़ा बोल रहे थे कि किसी माई के लाल में अगर दूध पिया है तो छठी का दूध याद दिला दूंगा अगर sachinpilot जनता के थे। इससे पहले माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने बोला था कि रगड़ाई, घिसड़ाई और कोरोना और गद्दार, तो ये जनता हित में बोलते हैं, ये तो ये भरत जी बता सकते हैं ज्यादा अच्छा। दूसरा, इनका जन कल्याणकारी योजना है, बहुत ही अच्छा है। मुख्यमंत्री जी अशोक गहलोत जी और उनके मंत्री विधायकों के बीच में जिस तरीके से साढ़े चार साल से झगड़ा चल रहा है और इस साढ़े चार साल के झगड़े के अंदर Rajasthan की जनता पिस रही है और Rajasthan का विकास कई सालों पीछे चला गया है, उन सबको धोने के लिए ये जो कार्रवाई की जा रही है ये जनता भुगत रही है। दूसरी चीज, संवाद, संवाद कर रहे हैं भरत जी। माननीय मुख्यमंत्री जी और पीसीसी के जो अध्यक्ष थे sachinpilot जी, उप मुख्यमंत्री थे, उन्होंने कहा था सालों संवाद नहीं हुआ, बात नहीं होती मेरे। ऐसी पार्टी ऐसी सरकार में कैसे काम चलेगा आप बताइए। तीसरी चीज, आज जनकल्याणकारी योजनाओं की बात हो रही है। माननीय अशोक गहलोत जी के राज में 2018 से लेकर अभी तक भ्रष्टाचार पराकाष्ठा हो गई है। भूमाफिया, बजरी माफिया, पेपर लीक माफिया, ये सरकार 19 पेपर कराए, 19 के 19 लीक हो जाए। भ्रष्टाचारियों के हौसले इतने बुलंद है कि फुल पेज मंत्रियों के नाम हो जाए, जाँच नहीं हो और वहीं बैठे रहे। अभियोजन की सिक्योरिटी जो है, अधिकारी भ्रष्टाचार कर ले और वापस अभियोजन की सिक्योरिटी नहीं मिले, वापस काम पे चले जाएँ। और बजट में खड़े होकर और घोषणाएँ कर दे। 2013 में भी घोषणा की थी, 2013 में भी इन्होंने सर्वे करवाए थे, कितने रहे और क्या स्थिति परिस्थिति आई।
मदन जी, लेकिन सवाल तो मदन जी, मदन जी आपके, आपके संवाद से भी सवाल तो उठता है ना कि जन आक्रोश रैली करने के लिए अजमेर की तरफ जा रहे हैं आपके नए प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, और दूसरी तरफ वसुंधरा राजे भरत बीकानेर दौरे पर है, बीकानेर संभाग के दौरे पर है।
21।
तो,
देखिए, हर व्यक्ति का जो कार्य है ना, वो सर सारे एक जगह थोड़ी जाएँगे।
तो एक जाजम पर नहीं है क्या तमाम नेता?
हम तो पहले Rajasthan इतना बड़ा प्रदेश है, हर आदमी एक जगह थोड़ी ना खड़ा रहेगा। अगर बीकानेर कल सीपी जोशी जी थे, आज वसुंधरा जी हैं, उसके बाद में इधर अजमेर सीपी जोशी जी रहेंगे, वसुंधरा जी इधर रहेंगे, तो हर व्यक्ति का, हर नेता का अलग-अलग क्षेत्र बांट के ताकि ज्यादा से ज्यादा एरिया कवर किया जा सके। तो इसके लिए आप एक चीज बता दीजिए। चलिए दीपक जी, आज मैं आपकी बात को आगे बढ़ा देता हूं। साढ़े चार साल से आप भी वरिष्ठ पत्रकार हैं, पत्रकारिता करते इतना समय हो गया। एक बयान आज इस Debate में बता दीजिए सतीश पूनिया जी का, वसुंधरा राजे जी का एक दूसरे के खिलाफ, या सीपी जोशी जी का किसी के खिलाफ। हम मतभेद और मनभेद में फर्क करना सीखिए। मतभेद ऐसा हो सकता है कि हमारे आपस के जो विचार हैं उनमें थोड़ा सा हो जाए। मनभेद कैसा होता है वो आप देख रहे हैं किस तरीके से होता है। कल sachinpilot जी ने क्या बोला, इससे पहले भी ये वन टू वन कर रहे थे, sachinpilot जी शेखावाटी के अंदर कर रहे थे, उससे पहले रंधावा जी यहाँ बैठक कर रहे थे और sachinpilot जी किसान सम्मेलन कर रहे थे। उससे पहले इनकी यहाँ पे विधायक दल की बैठक होनी थी माननीय मुख्यमंत्री जी के आवास पे, और सीएलपी की बैठक जो है वो वहाँ चल रही थी। और ऐसी स्थिति, ना नेता ना नेतृत्व, आला कमान को खुली चुनौती कभी महेश जोशी देते हैं, कभी जो है शांति धारीवाल देते हैं, कभी राजेंद्र गुढ़ा देते हैं। खुद की पार्टी की कमान इनके हाथ में नहीं है और वन टू वन कर रहे हैं। अब रंधावा जी को देखिए, कमलनाथ जी को बोला कि बात कराओ तो रंधावा जी नाराज हो गए, मतलब प्रभारी नाराज हो रहे हैं कि कमलनाथ जी कौन है साहब, मैं यहाँ का प्रभारी हूँ, मैं करूँगा। तो ये जो झगड़ा है, झगड़ा जो है बच्चों का झगड़ा नहीं होता, सड़क पे आ जाए नहीं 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 मेरी पेंसिल ये ले गया, मेरा रबड़ ये ले गया, उस तरीके से करते नहीं नहीं मैं प्रभारी हूँ, कमलनाथ जी कैसे आ जाएँ। तो ऐसी स्थिति जो जनता देख नहीं रही है क्या?
ठीक है भरत जी,
जनता देख रही है। और दीपक जी मैं आपको बात खत्म करता हूँ कि आप आने वाले Rajasthan के अंदर जिनके झगड़े की वजह से जिस तरीके से आज महिलाओं ने भुगता है, जिस तरीके से युवाओं ने भुगता है, जिस तरीके से Rajasthan के युवाओं ने इनकी आपसी लड़ाई के कारण आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो गया, वो सारा का सारा इनको भुगतना पड़ेगा और कांग्रेस मुक्त होने जा रहा है Rajasthan.
जवाब ले लेते ना भरत जी से एक बार। ठीक है, मदन जी मदन जी मैं रोकूँगा भरत जी मदन जी मदन जी भरत जी कुछ पॉइंट्स भी नोट कर रहे हैं वो बताएँगे आगे की बात।
मैं मैं दीपक जी इनकी मदन जी की एक एक बात का जवाब देना चाहूँगा।
जी।
सबसे पहले इन्होंने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में Rajasthan की जनता त्रस्त हो गई है। Rajasthan की जनता त्रस्त थी भारतीय जनता पार्टी से, तभी सात उपचुनाव के अंदर नौ उपचुनाव हुए, इसमें सात उपचुनाव कांग्रेस ने जीते, इनकी जमानतें जब्त हुई। इन्होंने बात करी Rajasthan के विकास की। Rajasthan आर्थिक विकास दर 11.04 परसेंट से पूरे देश में दूसरे स्थान पर Rajasthan रहा है। आपके देश के आर्थिक विकास दर के मामले में भी तीन गुना ज्यादा Rajasthan है। प्रति व्यक्ति आय Rajasthan की ज्यादा है, Rajasthan का कृषि उत्पादन ज्यादा है, Rajasthan का रेवेन्यू ज्यादा है। तो विकास की बात तो आप छोड़ ही दीजिए। और भ्रष्टाचार की बात वो लोग कर रहे हैं जो कर्नाटक की सरकार जहां 40 परसेंट कमीशन जिनके भारतीय जनता पार्टी के लोग खाते हैं, पेपर लीक की बात वो करते हैं जिनके तेलंगाना के प्रदेश अध्यक्ष खुद पेपर लीक में पकड़े जाते हैं। Uttarakhand में भाजपा के मंडल और प्रधान अध्यक्ष जो थे वो साढ़े चार लाख की उन पर इनामी राशि थी पेपर लीक माफिया के रूप में। तो भ्रष्टाचार की बातें वो तो ना करे जिनके पूरे के पूरे लोग भ्रष्टाचार में लिप्त है। पूर्व जो हमारे गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक, उन्होंने ये भाषण में कहा है कि किस तरीके से डेढ़ सौ करोड़ की ब्राइब प्रधानमंत्री मोदी जी के सामने थी और प्रधानमंत्री जी मोदी जी हमेशा चुप रहते हैं।
हाँ। ओहो।
प्रधानमंत्री जी मोदी जी भ्रष्टाचार को किस तरीके से आगे बढ़ाते हैं। आप सुनिए मेरी बात। आगे आपने बात करी स्वास्थ्य के ऊपर। Rajasthan सरकार ने सात परसेंट बजट का खर्च किया है स्वास्थ्य के ऊपर, तीन परसेंट करते थे आप लोग। और आप बात करते हैं महिलाओं की और युवाओं की, महिलाओं के लिए पचास परसेंट हमने फ्री करा। महँगाई से त्रस्त जो महिलाएँ उनको पांच सौ रुपए में Rajasthan की सरकार गैस सिलेंडर देने वाली है। युवाओं के लिए पांच सौ करोड़ का हमने बजट घोषणा करी है। युवाओं के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन फीस करी है। ये सब और सिर्फ और सिर्फ Rajasthan सरकार गहलोत साहब की कांग्रेस सरकार ने करी है। तो क्यों नहीं जनता हमें वोट करेगी? क्यों नहीं जनता Rajasthan में फिर से कांग्रेस की सरकार को लेके आई है?
भरत जी चुनाव योजनाओं भरत जी चुनाव योजनाओं के दम पर आप लड़ेंगे, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बात वो है कि सामूहिक रूप से जब तमाम नेता एक जाजम पर बैठकर जाएँगे, चुनावी लड़ाई लड़ेंगे, तो उसके बाद में भी तो जीता जाएगा वो।
महँगाई पे दीपक जी, जितने भी विधायक है, जितने भी मंत्री है, जितने भी कांग्रेस के कार्यकर्ता है, सभी का अंतिम ध्येय है Rajasthan में कांग्रेस की सरकार को रिपीट कराना। मैंने पूर्व में भी कहा, हो सकता है विचारों का मतभेद हो सकता है, किसी चीज को देखने का नजरिया सबका अलग होता है, लेकिन जो अंतिम उद्देश्य है वो कांग्रेस के कार्यकर्ता का यही उद्देश्य है कि प्रदेश में, Rajasthan में कांग्रेस की सरकार को फिर से लेके आना। और जिस तरह की बयानबाजी भारतीय जनता पार्टी पिछले साढ़े चार साल से करती आ रही है, ये सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस की अंदरूनी कलह के नाम पर लोगों को बातें बोलती है।
मैं जवाब दे दूँ अगर इनका?
इन्होंने कभी अपनी अंदरूनी कलह के लिए कभी नहीं देखा किस तरीके से प्रदेश अध्यक्ष को इनके को चेंज करना पड़ा, किस तरीके से रामदेवरा यात्रा को उन्होंने रोकना पड़ा, किस तरह से पोस्टर की लड़ाई हुई। लेकिन हम भारतीय जनता पार्टी के किसी अंदरूनी कलह पे बात नहीं करेंगे।
मैं मैं कर दूँ?
हम बात करेंगे हमारी योजनाओं पे, हम बात करेंगे जो जनता के साथ हमने वादे किए, हम बात करेंगे कानून।
केंद्र सरकार की जो गलत नीतियों से लोगों को परेशानी आई उसके लिए यहाँ से 25 सांसद भेजे थे Rajasthan की जनता ने। ना उन्होंने कोरोना के समय कुछ बोला, ना उन्होंने महँगाई के समय कुछ बोला और ना उन्होंने किसी और समस्या के ऊपर बात करी।
हाँ बहुत अच्छा हुआ। मैं जवाब दे दूँ क्या?
ईआरसीपी के ऊपर आज तक कभी नहीं बोला। जब Rajasthan में तेरह जिलों को ईआरसीपी की ज़रूरत थी तो ये केंद्र सरकार बार बार बहाने करके उनसे दूर होती जा रही है।
ठीक है,
लेकिन Rajasthan में गहलोत सरकार एक ऐसी सरकार है जो हर एक वर्ग को साध रही है, चाहे वो कर्मचारी हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो युवा हो या वो कोई अन्य कर्मचारी हो, हर तरीके से कांग्रेस की सरकार यहाँ काम करने जा रही है। इसलिए संवाद सिर्फ़ विधायकों से नहीं, संवाद इस प्रदेश के हर एक व्यक्ति के द्वारा किया।
ठीक है। और हमारी चर्चा भी लगातार जारी है। हमारे साथ में दो खास मेहमान जुड़े हुए हैं हमारे स्टूडियो में। अब हम चर्चा की शुरुआत करते हैं और मदन जी के पास चलते हैं। मदन जी, ब्रेक पर जाने से पहले कुछ आप कह रहे थे, भरत जी के आरोपों का जवाब देना चाह रहे थे आप।
देखिए, इन्होंने अभी एक <clears throat> मैं बाकी सबका जवाब दूँगा।
हम्म,
मैं इन्होंने एक चीज बोली कि प्रदेश अध्यक्ष को हटा दिया। भारतीय जनता पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष बनने की प्रक्रिया होती है और उसके तहत बनते हैं। माननीय सतीश पूनिया जी ने अपना पूरा कार्यकाल किया। कार्यकाल पूर्ण होने के बाद में भी नए प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त हुए सीपी जोशी जी। अब इनके जैसे नहीं है कि sachinpilot जी के ऊपर कार्रवाई करी और एक्सीडेंटल प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा को बना दिया। आपको पता है कि आपका प्रदेश अध्यक्ष एक्सीडेंटल, एक्सीडेंटल प्रदेश अध्यक्ष है Rajasthan में, जिसके पास में कोई पावर नहीं है, जो ये कहता रहता है मंत्रियों को कि आप आ जाते हो, गनमैन आ जाते हो, आदमी आते नहीं है। जो अभी अभी आपने सुना हो तो कहा था उन्होंने कि आ, हम तेरह जिलों के अंदर चुनाव हार रहे हैं। इनके प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा का बयान है, दीपक जी निकाल के देख लेना आप, चार दिन पहले का ही है। और चीज इन्होंने गिनाई योजनाएँ, मैं तो बहुत अच्छी योजनाओं की बात है। इन्होंने कहा कि आ, हम Rajasthan की वो आ, बहुत अच्छी इलेवन प्रतिशत है विकास दर, पांच प्रतिशत थी 2018 में बेरोजगारी दर, ये जब आए थे, और सीएमआई के आंकड़ों के अनुसार अभी 29.5 प्रतिशत है बेरोजगारी दर Rajasthan की, सर दूसरे नंबर पे देश में। Rajasthan में युवा सबसे ज्यादा आत्महत्या अगर बेरोजगारी के कारण करता है तो देश में नंबर वन है Rajasthan. महिला Crime के अंदर नंबर दो के ऊपर है, बालिकाओं के ऊपर अत्याचार में नंबर एक पे है, महिलाओं में बलात्कार में नंबर एक पे है। और दीपक जी जान के आश्चर्य होगा, दो दो बार मीडिया में चलने के बाद भी पचास रुपए के स्टाम्प पेपर पे अगर बालिकाएँ बेची जाती है तो इसी Rajasthan के भीलवाड़ा जिले के अंदर बेची जाती है। दलित अत्याचार में Rajasthan नंबर वन है, आप युवाओं के पेपर लीक में Rajasthan नंबर वन है। एक सफलतम परीक्षा कराना Rajasthan के मुख्यमंत्री के लिए चुनौती बनी हुई है। और किस तरीके से अधिकारियों के और अपने राजनेताओं को बचाने का काम माननीय मुख्यमंत्री जी करते हैं। सिर्फ और सिर्फ Rajasthan में साढ़े चार साल के अंदर हुआ क्या? सत्ता का सुख भोगने के लिए एक आदमी छोड़ना नहीं चाहता, दूसरा पाना चाहता है, और इस पाने के अंदर Rajasthan के विकास दर को आप पांच साल पीछे ले गए।
चलिए
इन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार की योजनाओं के बारे में बोलेंगे।
मदन जी, मदन जी, मदन जी, मदन जी, मेरा एक सवाल है आपसे। मैं ये पूछ रहा था कि जो सरकार की योजना है या जो आप तथाकथित नाकामियाँ बता रहे हैं, इनके आधार पर चुनाव लड़ेंगे आप लोग?
हम Rajasthan के अंदर जो पिछले चार साल में महिलाओं ने भुगता है, युवाओं ने भुगता है, दलित महिलाओं ने भुगता है, और Rajasthan की विकास दर जो पीछे चली गई है वो उसका ऊपर और केंद्र सरकार के जो विकास के कार्य हैं, जनधन योजनाएँ हैं, आपके जो किसानों का सम्मान निधि है, उन दोनों चीजों के ऊपर हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
उन्हीं को मुद्दा बनाकर लड़ेंगे चुनाव? हम्म। तो उसी का उसी के ठीक है तो आपको भी अच्छा मुझे ही बताइए मेरा एक मेरा एक सवाल मैं पूछा था यदि आपके नेता भी जो तितर बितर हुए हुए अलग अलग जगह कोई किसी आ, मतलब कार्यकर्ता किसी दूसरे नेता के खेमे में कोई किसी दूसरे के में तो उन सबको एक जगह एक मंच पर एक जाजम पर लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को?
विकास, आप ये बताइए, वो लोग हैं। देखिए दीपक जी, भारतीय जनता, मैं मैं, मैं बताता हूँ ना, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ ना।
है कि नहीं है? मैं तो पूछ रहा हूँ है कि नहीं है? नहीं मैं मैं तो हाँ या ना पूछ रहा हूँ है कि नहीं है पूछ रहा हूँ।
आप कोई गुटबाजी भारतीय जनता पार्टी में होती नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का एक ही नेता होता है, उसका नाम वो है कमल का फूल।
तो फिर वो किरोड़ी लाल मीणा किरोड़ी लाल मीणा जी ने किरोड़ी लाल मीणा जी ने जो आंदोलन किया तो उसमें सतीश पुनिया पे भी सवाल खड़े किए थे उन्होंने तो।
आप सुनिए, देखिए मैं तो ये कह रहा हूँ कि sachinpilot जी जो कर रहे थे उसके ऊपर इनके नहीं करा क्या?
अरे उनके उनके यहाँ तो उनसे पूछा ना हमने सवाल।
तो हमारे किरोड़ी लाल जी ने सतीश पुनिया जी पे कौन सा, आप एक बात बताइए, किरोड़ी लाल मीणा जी भारतीय जनता पार्टी के थे, उन्होंने जो सवाल उठाए कांग्रेस के लिए, पेन ड्राइव एसओजी को जाके देके आए, आज तक ये नहीं बताते क्या कर रहे हैं।
हमने तो उनसे पूछा ना कि सड़क पर आकर सवाल पूछे जा रहे हैं। मैं आपसे भी पूछ रहा हूँ। मैं तो आपकी मदन जी
और पूरा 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 समर्थन भारतीय जनता पार्टी का किरोड़ी लाल जी को था। कुछ असामाजिक तत्वों को भेज के कांग्रेस के लोग, कौन लड़ रहा था, कौन लड़ रहा था अलग अलग, कौन लड़ रहा था अलग अलग, मुझे तो नहीं दिखा किसका।
तो अकेले कैसे लड़ाई लड़ रहे थे वो? वो अकेले लड़ाई कैसे लड़ रहे थे वो? पेपर लीक प्रकरण की। अलग। वो आपको ध्यान नहीं आगरा रोड आगरा रोड पे जब धरना दिया था?
हाँ, तो धरना दे रहे थे किरोड़ी लाल जी, तो क्या हो गया?
हम्म।
अगर एक नेता धरना दे रहा तो किसने समर्थन नहीं किया, कौन सा नेता नहीं गया?
उन्होंने उन्होंने नहीं कहा था।
अरुण चतुर्वेदी गए, अरुण चतुर्वेदी, देखिए वो उनका व्यक्तिगत सोच अगर कुछ भी हो सकता है तो उनको लगा तो उन्होंने बोल दिया।
उन्होंने नहीं कहा था कि वो जितना पार्टी का सहयोग मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला। हम्म।
लेकिन जब किरोड़ी लाल जी पे हमला हुआ तो उन्हीं सतीश पूनिया जी के नेतृत्व के अंदर रा, Rajasthan सरकार के खिलाफ आंदोलन हुआ।
उन्हीं सतीश पुनिया जी के खिलाफ नारे भी तो लगे, नारे भी तो लगे।
और कुछ, हाँ मैं उसका भी जवाब देता हूं, कुछ असामाजिक तत्वों को अगर आप भेज के और आप ये दिखाने की कोशिश करो, इसके अलावा व्यक्तिगत कोई आरोप प्रत्यारोप किरोड़ी लाल जी के ऊपर सतीश पूनिया जी ने लगाया हो तो बताइए। किरोड़ी लाल जी ने बोला कि ये मेरे लोग नहीं थे, ये असामाजिक तत्वों को आप भेज के अगर आप ये दिखाना चाहते हो कि भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी में मतभेद हो सकते हैं, मनभेद कभी नहीं हो सकता। भारतीय जनता पार्टी का एक ही है, कमल के फूल के पीछे हम चुनाव लड़ते हैं, हम इनके जैसे नहीं है व्यक्तिगत लालसा के लिए। और भारतीय जनता पार्टी में सबको मिलता है, भारतीय जनता पार्टी में सपने देखने की आजादी होती है, इनके जैसे एक परिवार की पार्टी नहीं है कि वहां पे प्रधानमंत्री राहुल गांधी बनेंगे, राष्ट्रीय अध्यक्ष, इनसे पूछिए अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष का नाम बाद में आएगा, पहले प्रियंका गांधी और वो आएगा।
हम्म।
कर्नाटक के चुनाव में देखा नहीं क्या आपने?
ठीक है, जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
कर, कर्नाटक के चुनाव में देखा नहीं क्या?
भरत जी भरत जी, योजनाएँ, भरत जी, योजना अपनी जगह है, लेकिन संवाद भी अपनी जगह है।
और मैं एक चीज और बोल दूं दीपक जी, दस सेकंड में खत्म कर देता हूं।
जब नेताओं में आपसे संवाद ही नहीं होगा तो फिर कैसे जीत हासिल होगी?
नहीं दीपक जी, देखिए कांग्रेस पार्टी के अंदर पिछले ढाई साल से आपने अगर देखा हो तो लगातार हम किसी न किसी बात को लेकर, किसी न किसी कार्यक्रम को लेकर आपस में एकजुट रहते हैं, कार्यकर्ताओं से हम मिलते हैं, कार्यकर्ताओं से संवाद होते हैं।
छठी का दूध, अभी अभी राजेंद्र गुड़ा जी का बयान वही पूछ लो,
और Rajasthan प्रदेश के अंदर अगर आपने देखा होगा तो विपक्ष में जहाँ भारतीय जनता पार्टी थी उससे ज्यादा तो हमने यहाँ पर किस तरह के आंदोलन किए हैं सत्ता में रहते हुए भी। Rajasthan के अंदर किसी भी तरह से विपक्ष का नामो निशान हो ही नहीं है केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ।
सत्ता में रहते हुए सत्ता के आंदोलन करते ही हैं।
और अभी इन्होंने कहा कि हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी को हमने कार्यकाल पूरा होने पर बनाया है।
भरत जी का जवाब दोगे क्या?
और मैं इनसे पूछना चाहता हूं, कार्यकाल तो तो संगठन मंत्री चंद्रशेखर जी का भी कार्यकाल पूरा हो गया था, उनको क्यों नहीं हटाया?
दिव्या मदेना भरत जी, सचिन sachinpilot,
जेपी नड्डा जी का कार्यकाल पूरा हो गया था, उसके बाद उनका क्यों एक्सटेंड किया?
इनको जानकारी नहीं है, इनको जानकारी नहीं है। अरे खुद का देखो, खुद घर का पूत कंवारा डोले और पड़ोसी का पेरा करा रहे।
और उसके बाद जब आपने कहा कि सतीश पूनिया जी और किरोड़ी जी के बीच में संवाद अच्छा है साहब, आपने दीपक जी सही कहा कि जब घाट की घूनी पे इस तरह से वो किरोड़ी जी बैठे थे तब उन्होंने कहा कि सतीश पूनिया जी की तरफ से प्रदेश के जो भारतीय जनता पार्टी के संगठन की तरफ से किसी तरह का सहयोग नहीं मिला।
हम्म।
जन्मदिन एक तरफ वसुंधरा राजे जी अपने वहां पे बीकानेर में मनाती है और किस तरीके से यहाँ पर किस तरीके से सतीश पूनिया जी यहाँ पे प्रदर्शन करने का प्रयास करते हैं और सतीश पूनिया जी के खिलाफ नारे लग, लगाए जाते हैं।
ढाई ढाई साल सत्ता का, सत्ता का बंटवारा हुआ था, राहुल बेचारे उसको रह गए।
तो देखिए भारतीय जनता पार्टी में जो फूट है वो पिछले साढ़े चार साल से सभी लोगों को देखने को मिली है।
कौन था?
जनता की आवाज कभी ये बन नहीं पाए हैं किसी भी तरह से, ना तो विधानसभा में, ना संसद में, ना सड़क पर ये जनता की आवाज को उठा नहीं पाए और उसी का खामियाजा इनको उपचुनाव में भुगतना पड़ा। और किस तरीके से इनकी जो जनता पार्टी के जो लोग हैं, किस तरीके से आपने अगर ढंग से नहीं सुना हो तो मैं उसका जवाब देता हूं, मैं उसका जवाब दे देता हूं।
गोविंद सिंह डोटासरा का जवाब दे दो ना, तेरह जिलों में आ रहे हैं हम। गोविंद सिंह, अरे दीपक जी ले ना, गोविंद सिंह डोटासरा तेरह जिलों में, तेरह जिलों में हार रहे हैं, तेरह जिलों में हार रहे हैं हम।
वो एक सरकाजिस्टम, वो एक हंसी मजाक में डोटासरा जी ने यह कहा था कि जो तृतीय श्रेणी, जो तृतीय श्रेणी की तबादला नीति है, दिव्या मदेरना जी ने किस तरीके से, किस तरीके से अपने लोगों के लिए कहा।
ओहो <laughs> तेरह जिलों में हार रहे हैं। अच्छा दिव्या मदेरना, दिव्या मदेरना दो पे आ जाएंगे, राजेंद्र गुढ़ा फॉर्चूनर में आ जाएंगे, राजेंद्र गुढ़ा फॉर्चूनर में आ जाएंगे।
आप सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के नेताओं को जानते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोग जनता की आवाज नहीं उठाते।
और सुनिए, अभी तो, अभी तो हरीश को, हरीश चौधरी, हरीश चौधरी ने, हरीश चौधरी ने क्या बोला रंधावा जी को?
भारतीय जनता पार्टी के विधायक तो है ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी के विधायक तो Rajasthan से गायब है।
हरीश चौधरी ने वन टू वन में क्या बोला रंधावा जी को? अरे रंधावा जी को क्या बोला, मेरे पास लिस्ट है।
भारतीय जनता पार्टी के विधायक Rajasthan से गायब है।
ओहो,
Rajasthan में जनता की आवाज सिर्फ कांग्रेस की पार्टी उठाती है, तभी तो भारतीय जनता पार्टी के मुख से कोरोना के मुख से सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के विधायकों के नाम निकलते हैं।
कोरोना के अंदर वहां फेयरमाउंट के लुत्फ उठा रहे थे, फोर माउंट में, फोर माउंट में, अरे फोर माउंट में, फोर माउंट में बैठे थे।
कोरोना में भीलवाड़ा टॉप मॉडल हमने दिया, आपने वैक्सीन नहीं दी, पांच परसेंट जीएसटी लगा दी, अरे ऑक्सीजन नहीं दिया आपके सांसदों ने, आपके सांसदों ने ऑक्सीजन नहीं दिया, वैक्सीनेशन के पैसे मांगे थे।
Rajasthan की जनता त्रास थी भरत मेघवाल, आप कैसी बातें कर रहे हो? Rajasthan की जनता त्रास थी, फेयर माउंट के अंदर होटलों के व्यंजनों का लुत्फ उठा रहे थे, मरने के लिए छोड़ दिया था।
ये गहलोत सरकार थी जिसने फ्री में वैक्सीनेशन दिया, पांच परसेंट जीएसटी लगाया।
पैंतीस हजार का कंसंट्रेटर डेढ़ लाख रुपए में बिका है। ऑक्सीजन के लिए, ऑक्सीजन के लिए Rajasthan की जनता थी, Rajasthan की जनता ने भुगता है।
अरे आपने तो वैक्सीनेशन से मना कर दिया, चार दिन पहले मना कर दिया केंद्र सरकार ने कि राज्य देंगे।
और आप यहां बैठ के जो है गलबलियां कर रहे हो, अरे कैसी गलबलियां कर रहे हो?
अरे केंद्र सरकार ने चार दिन पहले मना कर दिया, हम वैक्सीन नहीं देंगे।
अरे सत्ता के सुख के अंदर माननीय मुख्यमंत्री,
बीस हजार करोड़ कहां खा गए माननीय प्रधानमंत्री जी?
अरे वाह, बहुत अच्छी बात, अरे बहुत अच्छी चीज, अगर ये चुप हुए तो
बीस हजार करोड़ क्या सरकारों को गिराने के लिए ले लिए क्या? क्या
मेरा आप दोनों से, मेरा आप
मैं बोलूंगा,
वैक्सीनेशन के नाम पर?
दोनों से निवेदन है, थोड़ा मतलब
मैं बोलूं, अगर इनका टाइम पूरा हो गया तो मैं बोल लेता हूं, मैं बोल लेता हूं।
दीपक जी, चार दिन पहले, चार दिन पहले केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को मना कर दिया कि उनकी तरफ से वैक्सीनेशन की डोज नहीं दी जाएगी, राज्य सरकारें अपने स्तर पर वैक्सीनेशन का काम करे।
हाँ हाँ, ये वैक्सीनेशन की डोज है तो मैं बात कर लेता हूं, कहां की बात है, डिबेट कैसी है, मैं बताऊं।
अरे तो कहां से दोगे? बीस हजार करोड़ कहां गए? कोरोना में ऑक्सीजन कहां गया?
दीपक जी, अगर आप दीपक, मेरे को नहीं लगता कि आज आप डिबेट में इंटरेस्टेड हो, मुझे नहीं लग रहा कि आप आज डिबेट सही तरीके से कराना चाह रहे हो आज, मुझे नहीं लग रहा।
पांच परसेंट जीएसटी लगाया था, पांच परसेंट जीएसटी लगा दिया था। Rajasthan की कांग्रेस सरकार थी। Rajasthan क्यों सच्चाई जब सामने आ गई तो चुप होने लग गए आप।
मैं
कोरोना की बात करते हो, कोरोना की
मैं जवाब दे देता हूं ना,
दीजिए, दीजिए आप एक बार भरत जी इनका जवाब भी सुन लीजिए।
बात करते हो, पांच परसेंट जीएसटी क्यों लगाया?
देखिए, जनता ये सुनना नहीं चाहती है।
पैसा क्यों लिया वैक्सीनेशन का?
अगर अगर ये इस तरीके की डिबेट आप करवाना चाहते हो चिल्ला चोट वाली, ये जनता नहीं सुनना चाहती और समझ नहीं आता।
मैं आप दोनों से ये निवेदन कर रहा हूं कि जनता को सुनाई नहीं दे रहा है, इसलिए एक एक करके बोले।
अगर तथ्यात्मक अगर
मैं आपको भी ये कह रहा हूं, किसको नहीं बोल रहा हूं, किसको नहीं, मैंने तो दोनों को रोका है,
तो मैं मैं आपको, आप रोक ही नहीं रहे हो, ये बोले जा रहे हैं। मेरे टर्न के अंदर ये बोले जा रहे हैं तो फिर ऐसे कैसे काम चलेगा?
आपने मेरे समय में बोला है, आपने
आपने इनके बीच में बोला, ये आपके बीच में बोल रहे हैं।
देखिए, अब मैं मैं मेरी बात
मेरे समय में बोला है।
एक बार भरत जी इनको बोल लेने दीजिए।
रख, मैं बात रख दूं।
जी
इन्होंने कहा कि बीस हजार करोड़ रुपए नरेंद्र मोदी जी खा गए, बिना तथ्य के आधार पर आरोप लगा रहे हैं। मैं आज आपको बताता हूं, इसी Rajasthan के अंदर पिछली सरकार के अंदर एक हजार बीघा मुख्यमंत्री जी ने रॉबर्ट वाड्रा को दे दी और फर्जी नामों से, मैं लिस्ट बता देता हूं अभी कौन कौन से नाम, जो नाम ही नहीं है, अस्तित्व नहीं है उन लोगों का, उसके नाम से। और Rajasthan हाई कोर्ट ने जाके ये बोल के आए थे ना Rajasthan हाई कोर्ट में कि ये केस रफा दफा कर दो, डांट फटकार खाई। पूरे के पूरे विपक्षी दल गए थे कि हमारे ये जो लोकतंत्र खतरे में, डांट का क्या है वहां कोर्ट में। इनकी स्थिति और परिस्थिति ऐसी हो गई, आएंगे चिल्लाएंगे जोर जोर से, ऐसा हो गया और मोदी जी ने ऐसा कर दिया। आप कौन सी जगह कौन से होश में हो? इन्होंने कहा कि चुनाव हार गए हम। उन्नीस जिलों के अंदर जिला प्रमुख भारतीय जनता पार्टी का Rajasthan के अंदर, पंचायत समितियों में सबसे ज्यादा प्रधान भारतीय जनता पार्टी का Rajasthan के अंदर, और ये फिर झूठ बोल रहे हैं। कोरोना के अंदर पैनिक करने की कोशिश की राहुल गांधी ने, और ये पैनिक करने के अलावा Rajasthan के मुख्यमंत्री फेयरमाउंट होटल में पूरे विधायकों को लेकर तालाबंदी करके फाइव स्टार होटलों के व्यंजनों का सुख भोग रहे थे। अगर Rajasthan की सड़कों पे कोई था तो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता था।
ठीक है,
और मैं आपको और बता दूं, एक
चलिए आप दोनों, मैं आप दोनों को यहां पर रोकना चाहूंगा, मैं आप दोनों को यहां पर रोकना चाहूंगा क्योंकि हमारे पास समय की कमी है। आप दोनों हमारे साथ जुड़े, इस मुद्दे पर चर्चा की, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। भरत मेघवाल जी और साथ में मदन प्रजापति जी, आप दोनों जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल इस।